दोस्तों nhpc लिमिटेड की बात करें, स्टॉक के अंदर आज काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिली है। स्टॉक फिर से 100 के नीचे आ चुका है। ऐसे में क्या आने वाले समय nhpc में भारी गिरावट की संभावना बन रही है या फिर यहाँ से संभावनाएं पॉजिटिव बन रही है, क्योंकि ये 7 तारीख को कंपनी अपना रिजल्ट डिक्लेयर करने जा रही है। अब ये इसको एक फ्रेश ट्रिगर मिल सकता है जो इसकी दिशा को तय करेगा, या तो ऊपर की तरफ या फिर तेज़ी से नीचे की ज़्यादा तो दिखा देगा, रिजल्ट में कमजोरी रहेगी तो। अब सबसे जो बड़ी बात है, यहाँ पे दो तीन बड़ी ब्रेकिंग न्यूज निकल के आ रही है जिनको हम एक एक करके डिस्कस करने वाले। यहाँ पे एक नया एमओयू साइन किया है कंपनी ने। nhpc लिमिटेड ग्रीन हाइड्रोजन के कारोबार में भी तेज़ी से आगे बढ़ रही है, जो देश का फ्यूचर है। ऐसे में क्या nhpc में इस समय निवेश करना चाहिए, गिरावट का हमें फ़ायदा उठाना चाहिए। दूसरी तरफ अगर हम ifci की बात करें तो यह सरकारी एनबीएफसी है और बहुत सारे अलग-अलग प्रोजेक्ट के ऊपर फंड प्रोवाइड करती है। क्या स्टॉक के अंदर दाव लगाना चाहिए? आज बहुत भारी गिरावट हुई है। स्टॉक लगातार जो पिछले दिन दौड़ा था उसमें काफ़ी ज़्यादा करेक्शन हो चुका है। क्या इस गिरावट का फ़ायदा उठा के निवेश किया जा सकता है? जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए वो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले nhpc लिमिटेड की बात कर ले तो 98.08 पर क्लोजिंग थी, 5.06% की गिरावट देखने को मिली। तो ये जो बड़ी गिरावट हुई इसके पीछे सबसे बड़ी वजह आज बीएसई सेंसेक्स में 2200 पॉइंट की भारी भरकम गिरावट देखने को मिली है। ये जो बड़ी गिरावट है इसने पूरा का पूरा माहौल ही बिगाड़ दिया और सभी स्टॉक धराशायी हो गए। अब आपको ये पता होगा कि 15 जुलाई को इसने 118 का एक फ्रेश हाई बनाया था। तो ये 15 जुलाई को जो पोर्टफोलियो जिसका किसी ने हल्का किया होगा या प्रॉफिट बुक की होगी उसको बड़ा फायदा हुआ होगा। उसके बाद में तो यहाँ पे लगातार इसमें गिरावट का माहौल बनाई है और ये 118 से स्टॉक धीरे धीरे गिरते हुए देख सकते हो कि 103 तक आ चुका था, क्लियरली देख सकते हो फ्राइडे के दिन। लेकिन आज की जो भारी गिरावट ने इसको 100 का जो मजबूत सपोर्ट था उसको भी तोड़ दिया है और ये वीकनेस आगे दिख रही है। अब इसके बीच में जो बड़ी गुड न्यूज निकल के आ रही है, nhpc ने यहाँ पे आईआईटी गुवाहाटी के साथ में एक एमओयू साइन किया है रिसर्च और डेवलपमेंट के लिए। तो यहाँ पे national hydro electric power corporation limited ने एक एमओयू साइन किया है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ गुवाहाटी के साथ में, जिसमें देखो कि रिसर्च और डेवलपमेंट की एक्टिविटी शामिल है। आप देख सकते हो कि रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर के लिए, हाइड्रो पावर सेक्टर के लिए और वेस्ट रिसोर्स मैनेजमेंट के लिए ये एक एमओयू साइन किया है। दोनों मिलके इसके ऊपर रिसर्च करेंगे।
तो देख सकते हो कि कंपनी बहुत तेज़ी से हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट भी कंप्लीट कर रही है और साथ में रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्सेज दूसरे जिसमें सोलर एनर्जी शामिल है वो भी बहुत सारे प्रोजेक्ट कर रही है। साथ में कंपनी हाइड्रोजन जो ग्रीन हाइड्रोजन है उसके ऊपर भी कंपनी ने शुरुआत कर दी है। लद्दाख में इनका प्रोजेक्ट शुरू हो चुका है। तो इन सब के लिए अब एक एडवांस रिसर्च की ज़रूरत है और इसीलिए इन्होंने गुवाहाटी की जो रिसर्च इंस्टीट्यूट के साथ में इन्होंने हाथ मिलाया, दोनों मिलके रिसर्च करेंगे और इस टेक्नोलॉजी में किस तरह से आगे बढ़ा जाए और क्या नया इसमें जोड़ा जाए वो सबके ऊपर रिसर्च होगा। तो ये काफ़ी बड़ा एक एमओयू है जिसका फ़ायदा आने वाले समय देखने को मिलेगा nhpc के ऊपर। एक और जो बड़ी अपडेट है, संजय कुमार सिंह को अपॉइंट किया गया है nhpc के डायरेक्टर प्रोजेक्ट के तौर पे। संजय कुमार सिंह की बात करिए, सिविल इंजीनियरिंग की इनके पास डिग्री है और 32 साल का इनके पास अनुभव है पावर और इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर का। इसका फ़ायदा बिल्कुल मिलता हुआ दिखाई देगा कंपनी के लिए। एक आप देखें तो एक मजबूत कड़ी साबित होंगे क्योंकि इन्होंने काफ़ी प्रोजेक्ट किए इंडिया और भूटान में। इससे पहले वो एस जे में चीफ जनरल मैनेजर के तौर पे काम अपनी सेवाएं दे चुके और अब आप देख सकते हो कि उनका फ़ायदा यहाँ पे देखने को मिलेगा। दूसरी तरफ देखें तो कंपनी का क्वार्टर वन का रिजल्ट भी आने वाला है। 7 अगस्त 2024 को कंपनी अपना क्वार्टर वन का रिजल्ट डिक्लेयर करेगी और देख सकते हो कि इनसाइड ट्रेडिंग में ट्रेडिंग विंडो क्लोज है जो 9 अगस्त को खुलती हुई दिखाई देगी। तो फ्राइडे के दिन ट्रेडिंग विंडो खुल जाएगी। सेबी के रूल्स के तहत जब भी रिजल्ट कभी भी डिक्लेयर होता है उसके बाद में ट्रेडिंग विंडो 48 घंटे के बाद में ही खुलती है, जो रिजल्ट बनने की तैयारी तारीख के साथ में ही उसको क्लोज कर दिया जाता है, क्योंकि रिजल्ट के अंदर क्या संभावना उसको पता होता है मैनेजमेंट को, एम्प्लॉयज़ को, इसलिए उसका फ़ायदा ना उठा ले, इसलिए ये रूल्स बनाया गया। अब आप देख सकते हो कि रिजल्ट पिछली बार कुछ कमज़ोर थे और इसके पीछे वजह देखी, देख सकते हो कि कंपनी के जो पावर प्लांट है वहाँ पे बिजली निर्माण नहीं हो पाई, बाँध डैमेज होते और इस बार भी कुछ तकलीफ है, लेकिन लग रहा है कि जो क्वार्टर वन है वो पिछला क्वार्टर फोर के मुकाबले बेहतर रहने की पूरी उम्मीद है। तो फिर यहाँ पे एक अच्छी तेज़ी की संभावना बन सकती है, स्टॉक बेहतर प्रदर्शन कर सकता है। वैसे कंपनी के जो परफॉर्मेंस देखें तो काफ़ी शानदार ही रही है, लगातार कंपनी प्रॉफिट में भी है और आने वाले इसमें एक संभावना पॉजिटिव बनी हुई है। अब एक बार हम इसके एनालिस्टों की राय देख लेते हैं स्टॉक को लेकर क्या है। तो स्ट्रॉन्ग बाय की जो कॉल देने वाले तीन हैं जो एक महीने पहले दो थे, तो यहाँ पे वृद्धि हुई है, यानी एक एनालिस्ट ने इसको और स्ट्रॉन्ग बाय की कॉल दे दी है। बाय की रिकमेंडेशन करने वाले एक है और वो लगातार बने हुए। होल्ड की जीरो रेटिंग है यहाँ पे, फिलहाल कोई नहीं होल्ड की रेटिंग दे रहा है। सेल की रेटिंग देने वाले यहाँ पे दो है जो लगातार बने हुए हैं। स्ट्रॉन्ग सेल की रेटिंग देने वाला है एक है जो अभी फ़िलहाल बना हुआ है। तो तीन यहाँ पे सेल कहने वाले और चार है वो बाय की रेटिंग देने वाले। तो जो पलड़ा भारी है वो क्लियरली देख सकते हो कि फ़िलहाल तो स्ट्रॉन्ग बाय की और होल्ड की रेटिंग है, खरीदारी की संभावना बन रही है। ऐसे में एक अच्छा मौका है कि nhpc जैसे स्टॉक में दाव लगा लिया जाए। आने वाले समय nhpc आपको ज़बरदस्त रिटर्न दे सकता है।
वैसे अब इस समय जो गिरावट का माहौल है उस हिसाब से स्टॉक बहुत ज़्यादा अंडर वैल्यू स्टॉक भी है, इसमें कोई बड़ी तेज़ी नहीं बनी है, आपको ध्यान रखना चाहिए। 35 के आसपास तो स्टॉक 2010 में था, उस हिसाब से कह सकते हैं इसमें कोई खास तेज़ी नहीं बनी। और इसके पास काफ़ी बड़े बड़े प्रोजेक्ट है। कंपनी ग्रीन हाइड्रोजन का निर्माण कर रही है, ये सबसे बड़ी बात है, जो आने वाले समय इंडिया का गेम चेंजर होगा और जो फ्यूल की जगह लेगा, पेट्रोल डीजल की जगह लेने वाला, और इसीलिए ये कंपनी कमाल कर सकती है। एक बहुत अच्छा मौका है लॉन्ग टर्म के लिए निवेश का, ये सही है, निचले लेवल से खरीदारी की जा सकती है। चलते हैं ifci की तरफ, तो 75.72 पर स्टॉक आ चुका है, 7.57% की भारी भरकम गिरावट देखने को मिली। जिस तेज़ी से स्टॉक बढ़ा था उसी रफ्तार से फिर नीचे आ गया। तो ये स्टॉक ने बेहतर प्रदर्शन किया था। आप देख सकते हो कि पिछले एक महीने में यहाँ पे 24% का अभी भी पॉजिटिव रिटर्न देखने को मिल रहा है, क्योंकि स्टॉक 60 के आसपास था 5 जुलाई को, और ये स्टॉक 90 को क्रॉस कर गया था और ऊपर के लेवल से आप देख सकते हो कि काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हो चुका है, यानी जितनी तेज़ी बनी उसमें लगभग आधी यहाँ पे तेज़ी खत्म होते हुए दिखाई देगी। ifci की बात करूँ, यह एक नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी है और देख सकते हो कि शुरुआत है इसकी 1948 में हुई थी और अलग-अलग इंडस्ट्रीज़ को फंड प्रोवाइड करने का काम करती है। कंपनी के लिए अब देखें तो airports, roads, telecom, power, real estate, manufacturing, service sector, इस तरह से अलग-अलग इंडस्ट्रीज़ को ये फंड प्रोवाइड करने का काम करती है और 75 सालों का इनके पास अनुभव है। काफ़ी बड़े मेगा प्रोजेक्ट में कंपनी ने फंड प्रोवाइड किया है, जिसमें Adani Mundra ports, GMR Goa international airport, Salasar highways, इसके अलावा एनआरएसएस ट्रांसमिशन, इसके अलावा रायचूर पावर कॉरपोरेशन, ये जो बड़े-बड़े प्रोजेक्ट हैं इनके लिए फंड प्रोवाइड करने का काम ifci ने किया, जिससे आप समझ सकते हो कि कितने मजबूत कंपनी है। मुंद्रा पोर्ट अदानी के प्रोजेक्ट को भी इन्होंने ही फंड प्रोवाइड किया है। तो वाकई में इसकी प्राइस काफ़ी कम है, आने वाले समय बेहतर प्रदर्शन की उम्मीद कर सकते हैं। सरकार की तरफ से जो नई नई स्कीमें लाई जा रही है, समय बजट में भी काफ़ी बड़े ऐलान हुए, तो ऐसे में जो एम एस पीज वगैरह को फंड प्रोवाइड करने का काम ifci करेगी। यह सरकारी कंपनी जिसकी प्राइस अभी तक नहीं बढ़ी है, पीएलआई स्कीम जो सरकार की तरफ से लाई गई है वो उसका फ़ायदा भी ifci को होगा। आत्मनिर्भर भारत के तहत सरकार की तरफ से जो नई नई यहाँ पे योजनाएं लाई जा रहे हैं डोमेस्टिक सेक्टर को मजबूती देने के लिए, उसका फ़ायदा भी होगा। तो क्लियरली देख सकते हो कि यह एक छुपा हुआ रुस्तम है, आने वाले समय बहुत बेहतर प्रदर्शन कर सकता है। काफ़ी अच्छा मौका है लॉन्ग टर्म के लिए, शॉर्ट में इस समय निवेश किया जाए। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से यहाँ पे देखो कि venture capital fund two hundred rupees का अलॉट किया गया शेड्यूल कास्ट के लिए और ifci के माध्यम से इसको आगे पहुँचाया जाएगा। तो ये भी एक बहुत बड़ा मौका है इस समय ifci के लिए। तो कुल मिला के यह स्टॉक आने वाले समय बेहतर प्रदर्शन कर सकता है। इसकी बहुत सारे अलग अलग सब्सिडीज कंपनी है जिसके माध्यम से कंपनी काम करती है। तो ऐसे में निवेशकों के लिए भी गिरावट का फ़ायदा उठा के निवेश का मौका बन रहा है, क्योंकि लग रहा है कि स्टॉक जैसे तेज़ी के साथ आगे बढ़ेगा इस बार हंड्रेड को क्रॉस कर सकता है, काफ़ी अंदर इसके पोटेंशियल है, ऐसे में दाव लगाया जा सकता है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर बड़े ले लें या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.